जय हिंद विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है। देखिए, कल की क्लास में हमने पंचायत राज से रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स की बात की थी, कुल 16 आर्टिकल्स, आर्टिकल दो से लेकर दो अण तक, और उन आर्टिकल्स में कौन-कौन से आर्टिकल्स में क्या-क्या कहा गया है, हमने सारी उसके ऊपर चर्चा की थी और एक अलग तरीके से हमने उन आर्टिकल्स को लिखा और उन्हें याद करने की एक कोशिश की थी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी आप सभी विद्यार्थियों को वो आर्टिकल्स शायद याद हो गए होंगे, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा एक शुरुआत में, इस कक्षा की शुरुआत में उन 16 आर्टिकल्स पे चर्चा करते हैं। मैं इस बात का एक मूल्यांकन करना चाहता हूं कि आप सभी विद्यार्थियों को वो आर्टिकल्स याद हैं या नहीं। तो आप भी इस बात की कोशिश करें कि अपने मूल्यांकन को थोड़ा सा सटीक और सही तरीके से अपने आप को आंकलन कीजिए अपना, कि आपको कौन-कौन से आर्टिकल्स याद हैं और कौन से ऐसे आर्टिकल्स हैं जिनको याद करने में अभी आपको दिक्कतें हो रही है। जिन जिन आर्टिकल्स में दिक्कत हो रही है आप उनको नोट कीजिए और उनको विशेष तौर पे और याद कर लीजिए। एक दो दिन में आपको सब कुछ याद हो जाएगा। देखिए, दो से लेकर दो सौ अण तक हमने बात की थी 16 आर्टिकल्स की। दो यहाँ लिखा था हमने, आपको पता है। फिर क यहाँ लिखा था, ख यहाँ लिखा था, ग यहाँ लिखा था, घ यहाँ लिखा था और अण यहाँ लिखा था, अड़ यहाँ लिखा था। कौन कौन से आर्टिकल्स में क्या क्या है? च, छ, ज, झ और ये। फिर ये ट, ठ, ड, ढ और अण, ये आर्टिकल्स थे। देखिए, अब आप केवल बिंदु लिखे हुए हैं, 16 बिंदु हैं यहाँ पे, लेकिन ये 16 बिंदु आपको अच्छे से आपके दिमाग में एक पिक्चर है कि ये कौन सा आर्टिकल कौन सा है, ये आर्टिकल कौन सा है, ये आप जानते होंगे ये आर्टिकल कौन सा है, आपको पता है च है, ये आर्टिकल ख है, ये आर्टिकल ज है, ये आर्टिकल अण है। सारे आर्टिकल्स के बारे में आप केवल बिंदु से आप जानते हैं, क्योंकि उसका स्थान, उसकी जगह आपके दिमाग में परमानेंटली एकदम तय है वो। अब हमें उन आर्टिकल्स में जो लिखा है उसकी जगह को भी वहीं पे तय करना है। देखें आप, यहाँ पे क्या है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? आर्टिकल दो सौ तैंतालीस है, इसमें है परिभाषा। यहाँ पे क्या लिखा है बताइए, आप खुद ही तय कीजिए। ग्राम सभा। यहाँ पे, अच्छा, मेरे जवाब का इंतजार करने से पहले ही जवाब दीजिए आप। जब आप पहले से ही इसका उत्तर दे पा रहे हैं इसका मतलब वो आपको याद है, और यदि आपको वो याद नहीं आ रहा है, जवाब नहीं दे पा रहे हैं, इसका मतलब उसे अभी याद करने की आपको आवश्यकता है। यहाँ पे है ग्राम सभा, यहाँ पे इसका मतलब एक है, और यहाँ पे है तीन स्तर, यहाँ पे ग है तो इसमें क्या है, संरचना या गठन। यहाँ पे आप जानते हैं क्या है, आरक्षण। फिर यहाँ पे कार्यकाल, ठीक है, यहाँ पे योग्यताएं, यहाँ पे शक्तियां, यहाँ पे करारोपण या वित्तीय शक्तियां, यहाँ पे बताइए आप वित्तीय शक्तियों के बाद क्या आता है? राज्य वित्त आयोग, और यहाँ पे फिर बाद में उन वित्तीय मामलों का क्या होता है? लेखा संपरीक्षा। फिर यहाँ पे तय है और इसमें क्या है? राज्य निर्वाचन आयोग। यहाँ पे संघ राज्य क्षेत्रों में इसका लागू होना, यहाँ पे कुछ क्षेत्रों में इसका लागू ना होना, यहाँ पे पूर्व प्रचलित विधियों और संस्थाओं का बने रहना, और अंत में न्यायालय के हस्तक्षेप का निषेध। ये सोलह आर्टिकल्स हैं जिनके बारे में आप समझ गए होंगे। अब एक अभी तक हमने क्रम में पढ़ा है, अब मुझे ये बताएं यहाँ पे क्या है, बताइए आप, कोशिश कीजिए। यहाँ पे है कौन सा अक्षर है जानते हैं आप? च, छ, और यहाँ पे तीसरा जय तो है, और यहाँ पे क्या आएगा? वित्तीय शक्तियां, ये करारोपण। अच्छा ये बताइए यहाँ पे क्या है, और यहाँ पे है कुछ संस्थाओं का जो पूर्व प्रचलित संस्थाएं और विधियां हैं उनका बने रहना। अच्छा यहाँ पे क्या है? एकदम सही बता रहे हैं आप, यहाँ पे है कार्यकाल, यहाँ पे तीन स्तर, यहाँ पे यहाँ पे है राज्य निर्वाचन आयोग। चलिए यहाँ पे क्या है? यहाँ पे है शक्तियां। इसके बाद बताइए यहाँ पे क्या है? राज्य निर्वाचन आयोग, यहाँ पे आप जानते हैं, यहाँ पे कुछ इसका बने रहना, यहाँ पे नहीं होना, तो कुछ क्षेत्रों में इसका लागू ना होना, वो यहाँ पे है। अच्छा यहाँ पे क्या है पता है आपको? राज्य वित्त आयोग, ठीक है, इस तरीके से। अच्छा ग्राम सभा कहाँ पे है? ग्राम सभा यहाँ पे है, पता है आपको। लेखा संपरीक्षा कहाँ है? वो यहाँ पे है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आर्टिकल्स आपको, आरक्षण कहाँ पे है? आरक्षण यहाँ पे है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आर्टिकल्स मैं समझता हूँ कि आपको याद हो गए होंगे। फिर भी हम एक दो दिन अभी तक क्लास चलेगी पंचायती राज के संबंध में, हम हमेशा इनके बारे में थोड़ा सा रिवाइज करेंगे, आपको याद, सारा याद हो जाएगा। हमने आर्टिकल दो सौ तैंतालीस के पढ़ लिया था ग्राम सभा, दो सौ तैंतालीस ख पढ़ लिया था तीन स्तर, हमने दो सौ तैंतालीस ग पढ़ लिया थी उसका संरचना। आज हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं आर्टिकल दो सौ तैंतालीस घ की तरफ, और उसमें है आरक्षण।
पंचायती राज के आरक्षण से संबंधित प्रावधान आर्टिकल दो सौ तैंतालीस घ। क्या है प्रावधान, आरक्षण कैसे दिया गया, सारी बात समझिए। देखिए, पहली बात तो ये कि आरक्षण संबंधी प्रावधानों में दो तीन चीजें आप खासतौर से समझिए। पहली बात आप ये समझिए कि पंचायती राज में आरक्षण जो दिया गया उसके लिए कहा गया कि पंचायतों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा। तीनों के लिए कहा गया महिलाओं को आरक्षण, एससी, एसटी और महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा। अच्छा, ओबीसी को आरक्षण है कि नहीं है, अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण है कि नहीं है, यह बताएं आप। तो इनको तो आरक्षण प्राप्त होगा, ये तो संविधान में कह दिया गया है कि इन्हें आरक्षण दिया जाएगा। इसका मतलब कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है कि इनके आरक्षण से संबंधित किसी प्रकार के किसी प्रावधान के लिए विधानमंडल पे कुछ छोड़ा गया हो। इसमें विधानमंडल कुछ नहीं कर सकता, आरक्षण इन्हें मिलेगा, इसका मतलब आरक्षण मिलेगा, ठीक है। दूसरा कहा गया कि राज्य विधानमंडल विधि बनाकर अन्य पिछड़ा वर्ग, ये समाज के किसी अन्य वर्ग को वो क्या कर सकता है, आरक्षण प्रदान कर सकता है। लेकिन प्रदान करेगा कौन? विधानमंडल को अगर ऐसा लगता है तो वो आरक्षण प्रदान कर सकेगा। तो ये किसकी इच्छा पर छोड़ा गया? विधानमंडल की इच्छा पर। विधानमंडल विधि बनाकर ऐसा कर सकता है। इसका मतलब यह है कि पंचायती राज पूरे देश भर के समस्त स्थानों पर प्रत्येक राज्य में पंचायती राज व्यवस्थाओं में एससी को आरक्षण मिलेगा ही मिलेगा, एसटी को आरक्षण मिलेगा ही मिलेगा, महिलाओं को आरक्षण मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन ओबीसी को आरक्षण मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका निर्धारण उस राज्य का विधानमंडल करेगा। ये इसकी इच्छा पर निर्भर है, ये इसके विवेक पर निर्भर है, ये ध्यान समझिए आप, ठीक है। हालांकि तिरासीवें संविधान संशोधन द्वारा इस बात का भी प्रावधान किया गया कि अरुणाचल प्रदेश में पंचायत राज से रिलेटेड जो भी मामले हैं, पंचायत राज व्यवस्थाओं में एससी से संबंधित जो आरक्षण संबंधी प्रावधान है वो लागू नहीं होंगे, वो उसमें कह दिया गया था, वो एक अलग बात है। इसके अलावा देखें और आरक्षण संबंधी प्रावधान क्या है पंचायती राज में, उनमें मोटे तौर पे आप समझिए कि पंचायती राज में आरक्षण दो आधारों पर दिए गए हैं। दो मोटे मोटे तौर पे आधार हैं। कौन कौन से आधार हैं? एक है स्थानों पर आरक्षण। देखिए, इस आरक्षण संबंधी प्रावधान को आप थोड़ा सा ढंग से समझना चाहते हैं तो दो प्रा-, ये दो बात तो आपने पढ़ी, और आगे देखें आरक्षण से संबंधित प्रावधान दो प्रकार के हैं। एक है स्थानों पर आरक्षण और दूसरा है पदों पर आरक्षण। ये आरक्षण है एससी और एसटी से रिलेटेड। महिलाओं का आरक्षण की हम बाद में बात करते हैं। एससी और एसटी के लिए आरक्षण दो प्रकार से दिया गया, एक स्थानों पर आरक्षण और दूसरा पदों पर आरक्षण। Reservation on seats and reservation on offices, ठीक है ना। सीट का मतलब स्थान, ऑफिस का मतलब पद, सीट का मतलब स्थान का मतलब सदस्य। मोटे मोटे तौर पे आप सीधे सीधे तौर पे समझना चाहते हैं तो ये आरक्षण दिया गया सदस्यों को, और सीट के अलावा ऑफिस पर आरक्षण, जो पदों पर आरक्षण है, वो आरक्षण दिया गया है अध्यक्ष पद के लिए। बस मोटे मोटे तौर पे इतना समझिए। मतलब ये सदस्यों के लिए आरक्षण है, जैसे ग्राम पंचायत की बात करें तो ये पंचा-, पंचों के लिए आरक्षण है, और ये पदों पर आरक्षण मतलब अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण, तो ग्राम पंचायत का अध्यक्ष सरपंच है तो सरपंच पद के आरक्षण की बात की गई है। यहाँ पंचायत समिति के सदस्यों का आरक्षण है, वहाँ प्रधान का आरक्षण है। यहाँ जिला परिषद के सदस्यों का आरक्षण है, वहाँ जिला प्रमुख का आरक्षण है। दोनों प्रावधान अलग क्यों किए, इसकी भी खास वजह है। हम बात करते हैं, पहले इसको समझिए आप। स्थानों पर आरक्षण के लिए कहा गया है कि किसी भी पंचायत के सदस्यों को जो आरक्षण दिया जाएगा उसमें एससी और एसटी का आरक्षण कितना होगा, इस बात का निर्धारण उस पंचायत में, उस पंचायत की टोटल जनसंख्या में एससी और एसटी की जनसंख्या के अनुपात के आधार पर वहां पे स्थानों का आरक्षण तय किया जाएगा। कि पंचायत की टोटल जनसंख्या, जैसे मान लीजिए ग्राम पंचायत की बात करें तो एक ग्राम पंचायत की टोटल जितनी भी जनसंख्या है उसमें एससी की जनसंख्या मान लीजिए दस परसेंट है, तो उस ग्राम पंचायत की टोटल सदस्य संख्या होगी उसकी दस परसेंट सीटें एससी की होंगी। अगर एसटी की जनसंख्या वहां पे सात परसेंट है तो एसटी की सीटों का आरक्षण भी सात परसेंट होगा। समझ रहे हैं आप? मान लीजिए किसी जिला परिषद, पूरे जिले की जनसंख्या में एससी की जनसंख्या बीस परसेंट है, तो इसका मतलब जिला परिषद की टोटल सीटें हैं उसमें बीस परसेंट सीटें जिला परिषद में एससी की होगी। अगर एसटी की जनसंख्या दस परसेंट है उस जिले में, तो जिला परिषद की टोटल सदस्य संख्या होगी, उस टोटल सदस्य संख्या का दस परसेंट सीटें एसटी को मिलेगी। तो वो चाहे जिला परिषद है, चाहे पंचायत समिति है, चाहे ग्राम पंचायत है, इन तीनों ही लेवल पे अगर ग्राम पंचायत में कितनी सीटें आरक्षित होगी इसका तय करना है तो उस ग्राम पंचायत की जनसंख्या में एस सी एस टी का आरक्षण उन, उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण मिलेगा। पंचायत समिति में कितनी सीटें आरक्षित होगी एस सी एस टी की, तो उस पंचायत समिति की टोटल जनसंख्या में एस सी और एस टी की जनसंख्या का अनुपात कितना है उस आधार पर तय होगा। और किसी जिला परिषद में अगर एस सी एस टी की जनसंख्या, वो सीटों का आरक्षण की बात करनी है तो जिले की जनसंख्या में एस सी एस टी की जनसंख्या का अनुपात कितना है, इस आधार पर एस सी और एस टी की सीटों पर आरक्षण प्रदान किया जाएगा।
और प्रत्येक पंचायत में ऐसा किया गया है। तो एससी और एसटी की जनसंख्या के लिए क्या क्या किया गया कि पंचायत की जनसंख्या में, ध्यान से समझना आप, पंचायत की कुल जनसंख्या में, लिखना मत एक बार, एससी व एसटी की जनसंख्या के अनुपात में, तो एससी और एसटी का आरक्षण कितना होगा उनकी जनसंख्या के अनुपात में, टोटल जनसंख्या में उनका अनुपात कितना है। तो कहाँ की जनसंख्या आधार बनी इसमें खास बात ध्यान रखें, ये पंचायत की जनसंख्या आधार बनी है, उस पंचायत की जनसंख्या को मापदंड रखा जाएगा। अगर किसी पंचायत में एससी की जनसंख्या बिल्कुल ही नहीं है तो वहाँ एससी की सीटें होगी नहीं रिजर्व, ठीक समझ रहे हैं आप। तो इस तरीके से एससी और एसटी की जनसंख्या उस पंचायत की कुल जनसंख्या में उसके अनुपात के बेस पे और ये आरक्षण प्रदान किया गया। ये तो है सदस्य संख्या की बात। अब है पदों पर आरक्षण। पदों पर आरक्षण का मतलब अध्यक्ष पद का आरक्षण। अच्छा, इसका अगर मैं उदाहरण देके समझाऊं आपको, मान लीजिए किसी पंचायत में टोटल टोटल जो सदस्य संख्या है बीस है, टोटल सदस्य बीस है, बीस पंच हैं, ये समझिए आप। तो यदि बीस पंच हैं उनमें एससी क्या की सीटें कितने परसेंट होगी, तो मान लीजिए वहाँ की टोटल जनसंख्या जितनी भी है, मान लीजिए किसी टोटल जनसंख्या जितनी भी है उसमें एससी की जनसंख्या मान लीजिए बीस परसेंट है, तो इन बीस सीटों में से एससी की सीटें कितनी होगी, चार होगी। मान लीजिए एसटी की सीटें जनसंख्या दस परसेंट है, तो एसटी की सीटें इन बीस में से कितनी होगी, दो होगी। चार पंच ग्राम पंचायत है तो चार पंच एससी के होंगे, दो पंच एसटी के होंगे। पंचायत समिति है तो पंचायत समिति में यदि इस तरीके से जो कुछ भी है तो उस अनुपात में वैसे हो जाएगा। बात समझ पा रहे हैं आप? इस तरीके से पदों पे आरक्षण की बात जहां तक है, वहां पे आरक्षण का थोड़ा सा प्रावधान अलग किया गया है, ज्यादा अलग नहीं है। और अलग क्यों किया गया उसकी भी बात करते हैं। हमने इसी बात को वहां पे क्यों नहीं अपनाया, इसकी वजह है क्योंकि देखिए सदस्य तो होते हैं ज़्यादा, जैसे बीस सदस्य हो गए ग्राम पंचायत में, पंचायत समिति में भी सदस्य, पंचायत समिति के सदस्य खूब होते हैं, जिला परिषद में पंचायत जिला परिषद के सदस्य खूब होते हैं, लेकिन अध्यक्ष कितने होते हैं? अध्यक्ष तो केवल एक ही होता है। ग्राम पंचायत का अध्यक्ष भी एक होता है सरपंच, पंचायत समिति का अध्यक्ष भी एक ही होता है प्रधान, और जिला परिषद का अध्यक्ष भी एक ही होता है जिला प्रमुख। तो अब वहाँ पे जनसंख्या वो सीटें सीट आरक्षित किसकी की जाए?
अब ऐसा तो है नहीं कि हम कह दें पंचायत की जनसंख्या, जैसे इसमें कहा कि पंचायत की कुल जनसंख्या में एससी और एसटी की जनसंख्या के अनुपात में और आरक्षण अध्यक्ष पद का आरक्षण कर दिया जाएगा, ऐसा तो है नहीं। मान लीजिए सरपंच बनाना है तो सरपंच एक ही बनेगा। अब उस गांव में एससी की जनसंख्या मान लीजिए बीस परसेंट है, एसटी की जनसंख्या मान लीजिए दस परसेंट है, तो ऐसा तो है नहीं कि उस एक अध्यक्ष पद में आदमी तो एक ही है ना, तो उसका बीस परसेंट हिस्सा तो एससी का होगा और दस परसेंट हिस्सा एसटी का होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। आदमी एक ही है तो या तो वो प्योरली एससी का होगा, या वो प्योरली एसटी का होगा, या वो प्योरली ओबीसी का होगा, या फिर वो प्योरली जनरल का होगा, ऐसा ही तो होगा। तो हम उसको पंचायत की जनसंख्या में एससी एसटी की जनसंख्या के अनुपात में नहीं बांट सकते, ठीक है ना। तो अब हम इस, चूंकि एक ही पद है वो, तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए हम करेंगे ये प्रावधान दूसरा कर दिया गया। कहा गया कि राज्य की कुल जनसंख्या में, राज्य की कुल जनसंख्या में एससी व एसटी की जनसंख्या के अनुपात में, देखना थोड़ा अंतर है लेकिन बड़ा अंतर है। मान लीजिए राजस्थान राज्य की कुल जनसंख्या मतलब टोटल पूरे स्टेट की, राजस्थान की लेवल की, राजस्थान की टोटल जनसंख्या में एससी और एसटी की जितनी जनसंख्या का अनुपात होगा उस अनुपात में उस राज्य में जितने भी अध्यक्ष पद हैं उनकी सीटों का आरक्षण प्रदान किया जाएगा। जैसे उदाहरण देता हूं मैं, तैंतीस जिले हैं, तैंतीस जिले हैं का मतलब जिला प्रमुख कितने हैं, तैंतीस। प्रत्येक जिले की एक जिला परिषद है, उसमें एक अध्यक्ष का पद, तो तैंतीस जिला प्रमुख है। इन तैंतीस जिला प्रमुखों में से कितने एससी के होंगे, कितने एसटी के होंगे, इसके लिए इस बात पे तय किया जाएगा कि राजस्थान की टोटल जनसंख्या है, उस जनसंख्या में एससी मान लीजिए कितने परसेंट है, उस परसेंट के बेस पे एसटी की सीटें हो, एससी की सीटें होंगी। एसटी की जनसंख्या कितनी है पूरे राज्य में, उस अनुपात में एसटी की सीटें होंगी। समझ रहे हैं आप? तो मान लीजिए एससी की सीटें मान लीजिए बीस परसेंट, एससी की जनसंख्या मान लीजिए बीस परसेंट है, एसटी की जनसंख्या मान लीजिए दस परसेंट है, पूरे राजस्थान की बात कर रहा हूं। तो यहाँ पे एससी की बीस परसेंट सीट होने का मतलब सात सीटें तो हो गई एससी की और तीन सीटें हो गई एसटी की, सीधे सीधे तौर पे। समझ रहे हैं आप? इस तरीके से पूरे राज्य के यहाँ पे आधार, इन दोनों में अंतर क्या है, यहाँ आधार बनाया हमने पंचायत की जनसंख्या को, यहाँ हम आधार बनाएंगे राज्य की जनसंख्या को, ठीक है। जैसे मान लीजिए पूरे राजस्थान में सरपंच कितने होंगे, जितनी ग्राम पंचायतें होंगी उतने ही तो सरपंच होंगे। मान लीजिए पूरी ग्राम पंचायतें दस हज़ार है, उदाहरण समझिए आप, तो दस हज़ार सरपंच होंगे कि नहीं होंगे? इन दस हज़ार सरपंचों में से एससी के कितने होंगे? तो एससी की जनसंख्या जितनी भी है उतनी अनुपात में एससी के सरपंच होंगे। पूरे राज्य में जितनी एसटी की जनसंख्या है उतने अनुपात में एसटी के सरपंच होंगे। समझ रहे हैं आप? इस तरीके से। तो इस तरीके से ये स्थान का आरक्षण है जिसमें पंचायत की जनसंख्या को आधार बनाया गया, ये पदों का आरक्षण है जिसमें राज्य की जनसंख्या को आधार बनाया गया। दोनों में ही एक खास बात यह है कि अब आरक्षण की जो कौन सी सीट पर आरक्षण दिया जाएगा ये तय होगा चक्रानुक्रम पद्धति से। चक्रानुक्रम का मतलब रोटेशन। रोटेशन नाम सुना ना आप? रोटेशन का मतलब बदल बदल के हर पाँच साल से रोटेशन होगा और रोटेशन पद्धति से और ये आरक्षण प्रदान किया जाएगा। और रोटेशन पद्धति का मतलब ये है कि मान लीजिए इस बार सीकर जिले की जिला परिषद की सीट, जिला प्रमुख की सीट, या मान लीजिए इसकी बात करें हम, जिला प्रमुख की सीट मान लीजिए एससी की है, तो अगली बार ये एसटी की हो सकती है, जन, या फिर सामान्य हो सकती है, ओबीसी की हो सकती है, महिला की हो सकती है, चक्रानुक्रम पद्धति से बदलता चला जाएगा। इसलिए कहा जाता नहीं कि उस गांव में सरपंच की सीट है वो जनरल की आई है, या उसमें एससी की आई है, या एसटी की महिला की आई है, या एसटी जनरल की आई है, या फिर ओबीसी महिला की आई है, जो भी आई है वो इस तरीके से बदलता रहता है। हर पाँच साल से चक्रानुक्रम पद्धति से वो सीटें और ये पद, ये उनमें आरक्षण की व्यवस्था बदलती रहती है। ठीक है, ये आरक्षण से संबंधी एस सी एस टी के प्रावधान थे। महिलाओं से रिलेटेड प्रावधान में क्या कहा गया वो भी समझिए आप। महिलाओं के आरक्षण की जहां तक बात है, महिलाओं के आरक्षण के लिए कहा गया कि पंचायती राज में, पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को कितने परसेंट आरक्षण प्राप्त होगा बताइए। अब देखिए आप में से कई स्टूडेंट्स की गड़बड़ हो गई, कुछ 33 परसेंट कह रहे हैं, कुछ 50 परसेंट कह रहे हैं, कौन सा सही होगा बताइए आप। असल में दोनों ही सही नहीं है। राजस्थान में संविधान में महिला आरक्षण की बात पंचायती राज में कितनी की गई है, वो कही गई है कम से कम 33 परसेंट या कम से कम एक तिहाई, सीटों पर भी और पदों पर भी, सीटों पर भी है पदों पर भी है। तो यहां ध्यान रखें केवल एक तिहाई, अगर आप, मैंने आपसे पूछा कि पंचायती राज संस्थाओं में महिला आरक्षण कितना प्रावधान किया गया है, आप कहते हैं एक तिहाई, तो इसका मतलब सही नहीं है, उत्तर गलत है। आप कहिए कम से कम एक तिहाई।
यहाँ कहा गया कि महिलाओं को पंचायती राज में एक तिहाई से कम स्थान प्राप्त नहीं होंगे, मतलब कम से कम एक तिहाई स्थान प्राप्त होंगे। कम से कम एक तिहाई स्थान प्राप्त होंगे का मतलब एक तिहाई से कम प्राप्त नहीं हो सकते। इसका एक अर्थ यह भी निकलता है कि एक तिहाई से ज़्यादा प्राप्त हो सकते हैं। हो सकते हैं का मतलब हो या नहीं हो, इसका निर्धारण कौन करेगा? विधानमंडल करेगा, क्योंकि पंचायती राज के बारे में कोई भी विधि बनाने की शक्ति विधानमंडल को प्राप्त है। ठीक है, <clears throat> तो इस तरीके से ये कहा गया एक तिहाई से कम स्थान प्राप्त नहीं होंगे। एक तिहाई कह दीजिए, तैंतीस परसेंट कह दीजिए, एक ही बात है, इससे कम स्थान प्राप्त नहीं होंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ कि 2008 में मध्य प्रदेश सरकार ने एक अधिनियम पारित करके और महिला आरक्षण पंचायती राज में 50 परसेंट कर दिया। राजस्थान में भी 2009 में एक एक्ट पारित किया और महिला आरक्षण बढ़ाकर 50 परसेंट कर दिया गया। तो वर्तमान में पंचायती राज संस्थाओं में जो आरक्षण लागू है राजस्थान में वो 50 परसेंट है। संविधान में 50 परसेंट नहीं कहा गया है, ये 50 परसेंट लागू किया है विधानमंडल ने, क्योंकि संविधान कहता है 33 परसेंट से कम प्राप्त नहीं होगा, तो विधानमंडल उसको ज़्यादा तो कर ही सकता है, वो कम नहीं कर सकता, ज़्यादा तो कर ही सकता है। तो ये विधानमंडल ने विधि बनाकर उसको 50 परसेंट कर दिया। वर्तमान में इतना लागू है, ये ध्यान रखें आप, ये लागू है वर्तमान में, लेकिन संविधान कहता है कम से कम एक तिहाई, ये खास बात ध्यान रखें। चक्रानुक्रम पद्धति से बदलता रहता है ये आरक्षण भी। तो ये कुछ बातें हैं आरक्षण से रिलेटेड, वो आप ध्यान रखें और आप लिख लीजिए इसको। लिखिए आरक्षण अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घ, आरक्षण अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घ, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घ लिखें। पंचायतों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा महिलाओं को तथा महिलाओं को अनिवार्यतः आरक्षण दे होगा, अनिवार्यतः आरक्षण दे होगा। लिखें अगली पंक्ति में, लिखें, राज्य विधानमंडल विधि द्वारा, राज्य विधानमंडल विधि द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु, अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षण संबंधी प्रावधान कर सकता है। आरक्षण संबंधी प्रावधान कर सकता है। आरक्षण संबंधी प्रावधान कर सकता है। ठीक है, लिखें अगली पंक्ति में, लिखें आरक्षण संबंधी प्रावधान कर सकता है। लिखे अगली पंक्ति में नहीं, यहीं पे आगे लिखे, अर्थात अर्थात अन्य पिछड़ा वर्ग के आरक्षण का निर्धारण विधानमंडल की इच्छा पर निर्भर है। अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षण का निर्धारण विधानमंडल की इच्छा पर निर्भर है। आरक्षण का निर्धारण विधानमंडल की इच्छा पर निर्भर है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, एक पंक्ति छोड़ के लिखें, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण। ये लिखें पहले, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण। आरक्षण लिखें। लिखे पंचायतों में अनुसूचित जाति एससी तथा एसटी, पंचायतों में एससी तथा एसटी को स्थानों तथा पदों पर आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं। स्थानों तथा पदों पर आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं। पहले लिखें स्थानों पर आरक्षण, कोष्टक में लिख लें सदस्य, स्थान लिखिए इसके आगे कोष्टक में लिखें सदस्य पर आरक्षण, स्थानों पर आरक्षण लिखें। लिखें पंचायत की कुल जनसंख्या में, पंचायत की कुल जनसंख्या में एससी तथा एसटी की जनसंख्या के अनुपात, एससी तथा एसटी की जनसंख्या के अनुपात में उन्हें आरक्षण प्राप्त होगा, उन्हें आरक्षण प्राप्त होगा। पंचायत की जनसंख्या को अंडरलाइन कर लीजिए। यहाँ आधार पंचायत की जनसंख्या, पंचायत की जनसंख्या में एससी तथा एसटी की जनसंख्या के अनुपात में उन्हें आरक्षण प्राप्त होगा। ठीक है, फिर लिखे पदों पर आरक्षण और कोष्टक में लिख लें अध्यक्ष पद, अध्यक्ष पद लिखें इसमें। राज्य की कुल जनसंख्या में, राज्य की कुल जनसंख्या में एससी तथा एसटी की जनसंख्या के अनुपात में, एससी तथा एसटी की कुल जनसंख्या के अनुपात में उन्हें आरक्षण प्रदान किया गया है। उन्हें, एक मिनट, राज्य की कुल जनसंख्या में एससी तथा एसटी की जनसंख्या के अनुपात में उन्हें अध्यक्ष पद पर आरक्षण प्रदान किया गया है। अध्यक्ष पद पर आरक्षण प्रदान किया गया है, आरक्षण प्रदान किया गया है। तो ये अध्यक्ष पद के लिए, ठीक है, ये सदस्यता, सदस्य के लिए, इस तरीके से, ठीक है। फिर लिखें अगली पंक्ति में लिखें, एक पंक्ति छोड़ के, महिलाओं को आरक्षण, महिलाओं को आरक्षण लिखें इसमें। पंचायतों में, पंचायतों में, पंचायतों में कम से कम पंचायत, ये लिखे पंचायतों की कुल सीटों में, पंचायतों की कुल सीटों में कम से कम एक तिहाई सीटों तथा पदों पर, कम से कम एक तिहाई स्थानों तथा पदों पर महिलाओं के स्थान तथा पद आरक्षित होंगे। महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा, ये लिख सकते हैं, महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा। एक तिहाई सीटों तथा पदों पर महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा, महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा, आरक्षण प्राप्त होगा। लिखें अगली पंक्ति में, अर्थात पंचायतों में महिलाओं का आरक्षण एक तिहाई से कम नहीं हो सकता, एक तिहाई से कम नहीं हो सकता, बल्कि बल्कि विधानमंडल विधि द्वारा विधानमंडल विधि द्वारा इसे एक तिहाई से अधिक बढ़ा सकता है, इसे एक तिहाई से अधिक कर सकता है, एक तिहाई से अधिक कर सकता है, एक तिहाई से अधिक कर सकता है। देखिए अगली पंक्ति में, राजस्थान विधानमंडल सभा ने, राजस्थान विधानसभा ने 2009 में, राजस्थान विधानसभा ने 2009 में अधिनियम पारित कर, अधिनियम पारित कर पंचायतों में महिला आरक्षण 50% कर दिया, 50% कर दिया। पंचायतों में महिला आरक्षण 50% कर दिया। ठीक है। अच्छा, महिला आरक्षण में एक खास बात और भी है, और वो क्या है कि उसमें एक अलग से ये भी कह दिया गया कि महिलाओं की जो एक तिहाई या वर्तमान में जैसे राजस्थान की 50% की बात है, जितनी भी सीटें आरक्षित है वो न केवल वो सीटें वैसी है बल्कि आरक्षण में भी आरक्षण प्राप्त होगा। मतलब ये कि मान लीजिए एससी की जितनी सीटें हैं, एससी की मान लीजिए छः सीटें आरक्षित हैं, तो कम से कम एक तिहाई का मतलब छः में से कम से कम दो सीटें एससी की महिलाओं को प्राप्त होगी। इन छः एससी की सीटों में से दो सीटें एससी की महिलाओं को प्राप्त होगी। एसटी की मान लीजिए छः सीटें हैं तो उस छः एसटी की छः सीटों में से एसटी की महिलाओं को दो सीटें प्राप्त होगी। तो एससी और एसटी को जो आरक्षण दिया गया, उन एससी और एसटी की महिलाओं को भी उन सीटों में आरक्षण, एक तिहाई सीटों में आरक्षण प्रदान किया गया है। ठीक है, लिखें आप ये बात, लिखें।
अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति, या फिर लिखें एससी तथा एसटी, सीधे लिख लीजिए, एससी तथा एसटी के लिए आरक्षित सीटों में से, एससी तथा एसटी के की आरक्षित सीटों में से कम से कम एक तिहाई सीटों पर, कम से कम एक तिहाई का मतलब ज्यादा हो सकता है तो पचास परसेंट कर दिया, ये प्रावधान इसमें भी लागू है। कम से कम एक तिहाई सीटों पर उसी वर्ग की महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा, उसी वर्ग की महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा, उसी वर्ग की महिलाओं को आरक्षण प्राप्त होगा। ठीक है, तो ये प्रावधान और कर दिया गया है। लिखें, एक पंक्ति छोड़ के आगे लिखें, आरक्षण के यह आरक्षण के ये प्रावधान चक्रानुक्रम पद्धति से लागू होंगे। आरक्षण के ये प्रावधान चक्रानुक्रम पद्धति से लागू होंगे, मतलब सीटों और स्थानों पर जो आरक्षण है ये चक्रानुक्रम पद्धति से बदलेंगे, चक्रानुक्रम या रोटेशन पद्धति से लागू होंगे। ठीक है, ये आरक्षण संबंधी प्रावधान है। आगे देखें कार्यकाल, और कार्यकाल कौन से आर्टिकल में है? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस अड़े में। और आर्टिकल दो सौ तैंतालीस अड़े कहता है कि पंचायतों की जो अवधि होगी वो कितनी होगी? उनकी प्रथम बैठक से पांच वर्ष, प्रथम बैठक से पांच वर्ष तक की उनकी अवधि होगी। समय से पहले भी कोई सदस्य अपना त्यागपत्र देकर पद छोड़ सकता है। त्यागपत्र जैसा विधानमंडल विधि द्वारा तय करेगा उस व्यक्ति को अपना त्यागपत्र देकर पद छोड़ सकता है। इसके अलावा किसी सदस्य का पद रिक्त हो जाने पर, इस अवधि से पहले भी यदि कोई पद रिक्त हुआ तो पद रिक्ति की स्थिति में उस पद रिक्ति की तिथि से छह माह की अवधि में नए निर्वाचन होने जरूरी है। और इस तरीके से जो नया सदस्य चुन के आएगा वो शेष कार्यकाल तक पद पर रहेगा।
पूरे पाँच साल के लिए नहीं रहेगा, बल्कि शेष कार्यकाल तक वो पद पर रहेगा। ये इसमें प्रावधान कार्यकाल में किया गया। इसके अलावा पद से हटाने की जो बात है वो भी कही गई कि विधानमंडल विधि द्वारा पद से हटाने की प्रक्रिया को भी तय करेगा, लेकिन पद से जो हटाने की जो प्रक्रिया है वो केवल अध्यक्ष पद के लिए है, सदस्यों के लिए नहीं है। अध्यक्ष पद को समय से पहले भी पद से हटाया जा सकता है। एक अविश्वास प्रस्ताव पारित करके अध्यक्ष पद से उस व्यक्ति को हटाया जा सकता है। लेकिन ये अध्यक्ष, ये अविश्वास प्रस्ताव है, ये केवल किसके विरुद्ध आता है? अध्यक्ष पद के लिए विरुद्ध। ये विधानमंडल तय करेगा और ये केवल अध्यक्ष पद के विरुद्ध आता है। <coughs> ये ध्यान से समझिए। <coughs> अच्छा, ये जो अध्यक्ष पद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कैसे पारित होगा, ये तय कौन करेगा? ये विधानमंडल विधि द्वारा तय करेगा। राजस्थान की जहां तक बात है, राजस्थान में यह तय किया गया है कि ऐसा प्रस्ताव एक तिहाई सदस्यों के समर्थन से ही लाया जा सकता है। एक तिहाई सदस्य इस प्रस्ताव को लेके आएंगे, एक तिहाई सदस्यों के साइन उस प्रस्ताव पर जरूरी है तभी वो आएगा। अब प्रस्ताव लाया गया, एक निश्चित दिन उसकी बैठक बुलाई जाएगी और उस बैठक में यदि टोटल जो सदस्य संख्या उस पंचायत की जितनी भी है, पंचायत की ग्राम पंचायत है तो ग्राम पंचायत की, पंचायत समिति तो पंचायत समिति की, जिला परिषद की तो जिला परिषद की, टोटल जो सीटें हैं, टोटल जितने भी सदस्य संख्या है, उसके यदि तीन चौथाई बहुमत से यह प्रस्ताव पारित हो जाता है तो सरपंच या प्रधान या जिला प्रमुख वो पद से हट जाता है। तो देखें, इसे पद से हटाने के लिए कौन सा बहुमत चाहिए? तीन चौथाई बहुमत, सबसे कठिन बहुमत है। तीन चौथाई बहुमत बहुत कठिन होता है। ये इसलिए किया गया ताकि आसानी से अध्यक्ष को हटाया ना जा सके, और इसके लिए न केवल ये बल्कि कुछ और प्रावधान भी कर दिए गए। जो पाँच साल की अवधि है, एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच साल की अवधि में ये कह दिया गया कि शुरुआती दो सालों में ऐसे पद से हटाने का प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, अंतिम वर्ष में भी ऐसा प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। समझ रहे हैं आप? और यदि दो साल बाद कोई प्रस्ताव ऐसा ले आया गया, प्रस्ताव ले आए, उस प्रस्ताव को, वो प्रस्ताव वहां पे पारित नहीं हो पाया मान लीजिए, तो उस प्रस्ताव को पारित न होने की स्थिति में उस तिथि से लेकर एक वर्ष तक फिर ऐसा प्रस्ताव नहीं ला सकते।
तो इसका मतलब एक कार्यकाल में, पाँच साल के एक कार्यकाल में ऐसा जो अविश्वास प्रस्ताव अधिकतम दो बार ही आ सकता है। इसका मतलब यही तो हुआ। तो इस तरीके से आप यूँ समझिए कि अविश्वास प्रस्ताव वो अध्यक्ष पद के विरुद्ध आता है और ये प्रावधान राजस्थान में इस प्रकार से किया गया। तो लिखें कार्यकाल अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस अड़े। लिखें पंचायतों का कार्यकाल, पंचायतों का कार्यकाल उनकी प्रथम बैठक से, उनकी प्रथम बैठक से पाँच वर्ष तक होगा, पाँच वर्ष तक होगा, पाँच वर्ष तक होगा। ठीक है, फिर लिखें अगली पंक्ति में। <clears throat> लिखें इस अवधि से पूर्व, इस अवधि से पूर्व किसी सदस्य का स्थान रिक्त होने पर, किसी सदस्य का स्थान रिक्त होने पर पद रिक्ति की तिथि से छह माह में, पद रिक्ति की तिथि से छह माह में निर्वाचन होना आवश्यक है, निर्वाचन होना आवश्यक है, निर्वाचन होना आवश्यक है। लिखिए अगली पंक्ति में, इस प्रकार से नवनिर्वाचित सदस्य, इस प्रकार से नवनिर्वाचित सदस्य <clears throat> शेष कार्यकाल के लिए पद पर रहता है, <clears throat> शेष कार्यकाल के लिए पद ग्रहण करता है, शेष कार्यकाल के लिए पद ग्रहण करता है, <clears throat> शेष कार्यकाल के लिए पद ग्रहण करता है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, लिखें अविश्वास प्रस्ताव द्वारा अध्यक्ष, अविश्वास प्रस्ताव द्वारा अध्यक्ष को इस अवधि से पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। अविश्वास प्रस्ताव द्वारा अध्यक्ष को इस अवधि से पूर्व भी, इस अवधि से पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है, पद से हटाया जा सकता है। लिखें, अविश्वास प्रस्ताव संबंधी प्रक्रिया का निर्धारण, अविश्वास संबंधी अविश्वास प्रस्ताव संबंधी प्रक्रिया का निर्धारण विधानमंडल विधानमंडल विधि द्वारा तय करता है, विधानमंडल विधि द्वारा तय करता है, विधानमंडल विधि द्वारा तय करता है। लिखें अगली पंक्ति में अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव लिखें इसमें, अविश्वास प्रस्ताव केवल अध्यक्ष के विरुद्ध लाया जा सकता है, सदस्यों के विरुद्ध नहीं। अविश्वास प्रस्ताव केवल अध्यक्ष के विरुद्ध लाया जा सकता है, केवल अध्यक्ष के विरुद्ध लाया जाता है, सदस्यों के विरुद्ध नहीं, सदस्यों के विरुद्ध नहीं। फिर लिखें, लिखें राजस्थान <clears throat> में, <clears throat> राजस्थान में पंचायतों में, पंचायतों में इस प्रस्ताव की प्रक्रिया निम्नलिखित, निम्न प्रकार है। इस प्रस्ताव की प्रक्रिया निम्न प्रकार है। <clears throat> इस प्रस्ताव की प्रक्रिया निम्न प्रकार है। लिखें अगली पंक्ति में, ऐसा प्रस्ताव पंचायत के एक तिहाई सदस्यों के समर्थन से ही लाया जा सकता है। एक तिहाई सदस्यों के समर्थन से ही लाया जा सकता है, <clears throat> लाया जा सकता है। लिखें अगली पंक्ति में, नियत तिथि पर बुलाई गई बैठक में, नियत तिथि पर बुलाई गई बैठक में इस प्रस्ताव को पारित होने के लिए तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। इस प्रस्ताव को पारित होने के लिए तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। फिर लिखें अगली पंक्ति में, ऐसा प्रस्ताव प्रारंभिक दो वर्षों, ऐसा प्रस्ताव प्रारंभिक दो वर्षों तथा अंतिम वर्ष में नहीं लाया जा सकता। ऐसा प्रस्ताव प्रारंभिक दो वर्षों तथा अंतिम वर्ष में नहीं लाया जा सकता। अंतिम वर्ष में नहीं लाया जा सकता। फिर लिखें अगली पंक्ति में, एक बार ऐसा प्रस्ताव असफल होने की स्थिति में, एक बार ऐसा प्रस्ताव असफल होने की स्थिति में दोबारा एक वर्ष तक ऐसा प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। दोबारा एक वर्ष तक ऐसा प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, नहीं लाया जा सकता। ठीक है, फिर देखें योग्यताएँ। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस च क्या क्या योग्यताएँ दी गई। पहली योग्यता यह है कि भारत का नागरिक हो। दूसरी योग्यता यह है कि वह कम से कम <clears throat> 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो पंचायतों में, चाहे वो ग्राम पंचायत का सदस्य है, चाहे पंचायत समिति का सदस्य है, चाहे वो जिला परिषद का सदस्य है। 21 वर्ष निर्धारित की गई न्यूनतम आयु सीमा। और तीसरी, वे समस्त योग्यताएँ जो विधानमंडल विधि द्वारा तय करे। यहाँ संसद नहीं है, ध्यान रखना, विधानमंडल विधि द्वारा तय करे। <clears throat> ये तीन प्रकार की योग्यताओं का जिक्र आर्टिकल दो सौ तैंतालीस च में कहा गया। भारत का नागरिक हो, 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और वे समस्त योग्यताएँ जो विधानमंडल विधि द्वारा तय करे। तो विधानमंडल विधि द्वारा तय करने का मतलब है कि अलग-अलग राज्यों में पंचायतों में सदस्य के लिए योग्यताओं का निर्धारण विधि बनाकर विधानमंडल अलग-अलग तय कर सकता है। जैसे राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में <clears throat> पहले शिक्षा संबंधी प्रावधान थे <clears throat> कि पंचायतों में शैक्षणिक योग्यता जोड़ी गई, पिछले चुनाव में उसे हटा लिया गया। जैसे संतान संबंधी योग्यता का जिक्र है कि दो से अधिक संतान जिसकी होगी वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा। उन्नीस सौ छियानवे के बाद से यदि किसी व्यक्ति की दो संतानें हैं तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा। तो ये विधानमंडल ने विधि बनाकर तय किया है, प्रत्येक राज्य में ऐसा हो ये जरूरी नहीं है। ठीक है, तो लिखें आप योग्यताएं अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस छः। पहला लिखें भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक हो। दूसरा लिखें 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो, 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो। और तीसरा लिखें वे समस्त योग्यताएं जो विधानमंडल विधि द्वारा तय करे, <clears throat> वे समस्त योग्यताएं जो विधानमंडल विधि द्वारा तय करे, जो विधानमंडल विधि द्वारा तय करे। ठीक है, बाद में देखें इसके पंचायतों की शक्तियां, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस छह। अब यहां देखें शक्तियों में कहा गया, आपने ग्यारहवीं अनुसूची का नाम सुना ना, ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई और इस ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय सौंपे गए। तो उन उनतीस विषयों पर पंचायतों को विधि बनाने का, उन पर निर्णय करने का, उन्हें क्रियान्वित करने की पावर्स हैं। लेकिन खास बात ध्यान रखें आप, ये इसमें खास बात यह आर्टिकल दो सौ तैंतालीस छः ये कहता है कि राज्य ग्यारहवीं अनुसूची में दिए गए उन उनतीस विषयों में से उन विषयों पर पंचायतों को विधि बनाने, निर्णय लेने की शक्ति प्राप्त है, उन्हें क्रियान्वित करने की शक्ति प्राप्त है, जो राज्य विधानमंडल विधि बनाकर उन्हें सौंपे। मतलब ये कि सभी उनतीस विषयों पर पंचायतों को शक्ति प्राप्त हो सकती है, बशर्ते कि विधानमंडल उन्हें सारे के सारे उनतीस विषय सौंप दे। मान लीजिए किसी राज्य में विधानमंडल ने पंचायतों को केवल पांच विषय सौंपे, तो पंचायतों को केवल जो जो पांच विषय सौंपे उन्हीं पे पावर प्राप्त होगी, शेष चौबीस पे नहीं होगी। जो जो विषय उन्हें सौंपे जाएंगे विधानमंडल द्वारा केवल उन केवल उन उनतीस में से उन्हीं विषयों पर पंचायतों को शक्ति प्राप्त होगी। ठीक है, तो ये भी विधानमंडल की इच्छा पर छोड़ा गया कि वो पंचायतों को कितने पावर्स देता है। लिखें आप शक्तियां, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस छः, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस छः लिखें, पंचायतों को पंचायतों को ग्यारहवीं अनुसूची में दिए गए ग्यारहवीं अनुसूची में दिए गए उनतीस विषयों में से उनतीस विषयों में से उन विषयों पर, उन विषयों पर विधि निर्माण तथा निर्णय लेने की शक्ति प्राप्त होगी, तथा निर्णय लेने की शक्ति प्राप्त होगी। जो विषय राज्य विधानमंडल विधि द्वारा उन्हें सौंपे, जो राज्य विधानमंडल विधि द्वारा उन्हें सौंपे, जो राज्य विधानमंडल विधि द्वारा उन्हें सौंपे, मतलब केवल उन्हीं पे है तो वो सौंपेगा। फिर देखें करारोपण या वित्तीय शक्तियाँ, कर लगाने की पावर, पंचायतों की कर लगाने की पावर आर्टिकल दो सौ तैंतालीस जय में, उसकी वित्तीय शक्तियाँ। तो इसमें भी स्पष्ट तौर पे यही कहा गया कि जो ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषयों में से वो जो कर लगाने की पावर, जो जो शुल्क लगाने की पावर पंचायतों को दी गई है, उनमें से केवल वो शुल्क, वो कर लगाने की पावर, वो वित्तीय शक्तियाँ पंचायतों को प्राप्त होगी जो राज्य विधानमंडल विधि बनाकर उन्हें वो शुल्क लगाने और उन्हें एकत्र करने की पावर देता है। तो केवल वो शुल्क लगाने और उन्हें एकत्र करने की पंचायतों को पावर होगी जो राज्य विधानमंडल विधि द्वारा उन्हें सौंपे। तो लिखिए आप इसमें, पंचायतों को ग्यारहवीं अनुसूची में दिए गए, ग्यारहवीं अनुसूची में दिए गए करों में से, दिए गए करों में से वे कर लगाने तथा उन्हें एकत्र करने की, वे कर लगाने तथा उन्हें एकत्र करने की शक्ति प्राप्त होगी, वे कर लगाने तथा उन्हें एकत्र करने की शक्ति प्राप्त होगी। जो राज्य विधानमंडल विधि बनाकर उन्हें सौंपे, जो राज्य विधानमंडल विधि बनाकर उन्हें सौंपे।
विधि बनाकर उन्हें सौंपे। ठीक है? तो आज की क्लास में हमने आरक्षण से शुरू किया आर्टिकल दो सौ तैंतालीस घ से, कार्यकाल हमने पढ़ा दो सौ तैंतालीस अड़े, छः में हमने योग्यताएँ पढ़ी, छः में हमने सामान्य शक्तियाँ पढ़ी और जय में हमने वित्तीय शक्तियाँ पढ़ी। आगे कुछ और आर्टिकल्स बाकी हैं, कल हम पंचायती राज के शेष रहे आर्टिकल्स के उनके उन प्रावधानों को समझते हैं, पढ़ते हैं। तो कल की क्लास में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।